और देखिए मैं रिवीजन करवा रहा हूं, उससे ज्यादा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप रिवीजन करें इसको, ठीक है, उससे ज्यादा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी रिवीजन करें। सबसे पहले क्या था sir? Capital assets. Capital gain हमेशा लगेगा किस पे? कैपिटल एसेट्स पे। सर बात अगर करें कैपिटल एसेट्स क्या होता है सर? सभी तरीके का प्रॉपर्टी को कैपिटल एसेट्स कहते हैं, चाहे बिजनेस से रिलेटेड हो नॉन बिजनेस, लेकिन इसमें कैटेगराइज कर दिया गया अगर वो मूवेबल है या इमूवेबल। इमूवेबल तो सारे के सारे एसेट्स क्या होते हैं? कैपिटल एसेट्स होते हैं, एक्सेप्ट बताइए कौन सा, जितने भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है सभी कैपिटल एसेट है, एक्सेप्ट कौन सा एसेट्स छोड़ के कैपिटल एसेट्स होता है? मूवेबल नहीं होता। सवाल समझ में आया? मैंने बोला सारे इमूवेबल, इमूवेबल मतलब land and building capital assets होते हैं, एक एसेट्स ऐसा है जिसको छोड़ दिया गया है, रूरल एरिया का क्या एग्रीकल्चर लैंड को छोड़कर, जो कि यहां कंसीडर मैंने बताया था। मूवेबल के अंदर देखा जाए सर तो या तो पर्सनल हो सकता है, मूवेबल के अंदर देखा जाए तो क्या हो सकता है, या तो सर बिजनेस के लिए यूज हो सकता है या फिर पर्सनल यूज हो सकता है। अगर बिजनेस के यूज के बात करें तो बिजनेस में तो सभी capital gain है, पर्सनल के अंदर कोई capital gain नहीं लगेगा, लेकिन यहाँ एक्सेप्शन है, ज्वेलरी होगा तो लगेगा, आपका आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन है तो लगेगा, स्कल्पचर है तो लगेगा, ड्राइंग है तो लगेगा, आर्ट है तो लगेगा, पेंटिंग है तो लग जाएगा आपका। सर इसके बाद हमने क्या देखा, कैपिटल एसेट्स समझ लिया। सर कैपिटल एसेट्स होना चाहिए कौन से, दो टाइप के हमारे कैपिटल एसेट्स होते हैं, ये ट्रांसफर वाली पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट है नहीं। तो सर कैपिटल, ये मैंने डेफिनेशन बता दिया था आपको क्या क्या लगना है। यहाँ पे भी नोट में देखे लिखा था capital asset does not include stock in trade, rural agriculture land, और ये सारे जो मैंने बॉन्ड वगैरह लिखा हुआ है, ये सारी बातें हैं। तो मैंने कोशिश करी है कि सारे सारे पॉइंट्स ना छोटे से चार्ट में, क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है ये, तो आप चार से तीन से चार पेज में ना पूरा चैप्टर पूरा रिवाइज हो जाए, प्रैक्टिस तो आपके ऊपर करने की है। सर कैपिटल एसेट्स कितने टाइप का होता है, या तो होगा शॉर्ट टर्म या तो होगा long term. Long term short term की डेफिनेशन मैंने सेक्शन में लिख दिया बयालीस और ये बनता है दो उनतीस के अंदर। सर सिंपल सी बात है, कैटेगराइज किया गया बारह चौबीस छत्तीस, बारह महीने में कोई शेयर्स हैं और आपके बॉन्ड्स है कुछ, चौबीस महीने में लैंड एंड बिल्डिंग है, प्रेफरेंस शेयर, अनलिस्टेड शेयर है, छत्तीस महीने में बाकी बचा हुआ सभी को रख दिया गया है। इसके बाद हमने क्या देखा था सर, इसके बाद देखा था कैलकुलेशन कैसे होगा। कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर शॉर्ट टर्म पे क्या इंडेक्सेशन नहीं होता। देखो यहाँ शॉर्ट टर्म पे मैंने कहीं भी वर्ड नहीं लिखा है कि आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इंडेक्स्ड, यहाँ पे लिखा हुआ इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, तो शॉर्ट टर्म में इंडेक्सेशन नहीं होगा, लॉन्ग टर्म के अंदर होगा। कुछ एक ऐसे एसेट्स हैं जिसके ऊपर कभी भी इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो चाहे लॉन्ग टर्म हो। कौन कौन से सर? कुछ डेप्रिशिएबल एसेट्स जैसे लैंड, प्लांट एंड मशीनरी और फर्नीचर, कुछ डिबेंचर और बॉन्ड, सारे डिबेंचर और बॉन्ड कभी भी लॉन्ग टर्म नहीं होंगे, हमेशा शॉर्ट टर्म होंगे, और लिस्टेड इक्विटी शेयर पे इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है। इसके नीचे की जानकारी हम बाद में देखेंगे।
और साथ के साथ इसके बाद क्या देखा था, कुछ सवाल देखा था। इसके अंदर हमने क्या देखा था सर, हम नॉर्मली capital gain यहाँ पे निकाल लेते हैं, लेकिन अगर हमने घर को खरीदा हो एक चार दो हजार एक से पहले तो हम मार्केट वैल्यू कंसीडर करेंगे एक चार दो हजार एक के वाला, और इंडेक्सेशन भी उसी दिन से लेंगे। इस सवाल में क्या देखा था सर, इस सवाल में हमने फिर से अगेन वही देखा था। यहाँ पे अगर कोई भी प्रॉपर्टी मिल जाता है आपको, यहाँ पे गिफ्ट वाला था शायद, गिफ्ट में, तो आपको यहाँ पे कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन किसका करते हो सर, कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन करते हो प्रीवियस ओनर का, ना कि जिस दिन गिफ्ट मिला है उसका market value. Sir cost of improvement, cost of improvement अगर 1900 आपका सॉरी 2001 से पहले का इंप्रूवमेंट है तो उसको इग्नोर करते हैं, 2001 वाले बाद को आप नॉर्मल कंसीडर कर लेते हो। तो कुछ सवाल हमने देख लिया था, मेरे हिसाब से ये सारा पॉइंट आपको याद होना चाहिए टिप्स पे। यहां तक क्लियर है। अगली क्लास के अंदर सर क्या करने वाले हैं वो प्रोविजन मैं बता देता हूं। नेक्स्ट क्लास के अंदर सर हम पढ़ने वाले जो हैं वो पढ़ने वाले हैं सर ये पूरा का पूरा 54B, 54 आपका डी, बी तो हो ही गया, D, E C, double E, F, G, G A, G B. Important कौन सा है सर? हर बार 54 और 54 बी रिपीटेड मोड पे आया हुआ है एग्जाम के अंदर एन नाइन टाइम, मतलब कि आता ही आता है, लगभग आ जाता है। बाकी ऐसा नहीं कह रहा कि डी इंपॉर्टेंट नहीं है, हाँ, लेकिन प्रैक्टिकल क्वेश्चन में नहीं आता। ये दोनों प्रैक्टिकल क्वेश्चन में आ जाता है। कुछ सेक्शन और भी देखेंगे अगली क्लास के अंदर। ये सेक्शन जैसे ही खत्म कर लेंगे हम, फिर हमारा सेक्शन 45 की कुछ सीरीज रह जाती है, आ, वो कर लेंगे स्पेशल केसेस से कुछ, उसके बाद फिर capital gain के हम प्रैक्टिकल बड़े-बड़े सवाल कर पाएंगे, ठीक है। और फिर मिलते हैं। चलिए अब बताइए किसी का कोई डाउट है तो।